तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल TrueTech Unboxing पे। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Hp का नोटबुक लैपटॉप, जो कि है मॉडल है इसका आपका gr0012au। सो चलिए गाइस देखते हैं डब्बे पे क्या कॉन्फ़िगरेशन लिखा हुआ है और ये कैसा लुक है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉडल है इसका, जो है मॉडल है gr0012au मॉडल है। इसमें आपको मिल जाता है Ryzen 3 का बत्तीस पचास यू प्रोसेसर, साथ में इसमें मिल जाता है आपका वन टी बी प्लस दो सौ छप्पन जी बी का storage, one T B hard disk plus दो सौ छप्पन जी बी एस एस डी इसमें मिल जाता है आपको। आठ जी बी रैम मिल जाता है, तीन सेल का बैटरी इसमें मिल जाता है इकतालीस वाट का, पंद्रह पॉइंट छः full H D I P S display मिल जाता है ढाई सौ नीट्स के साथ, और आठ जी बी रैम मिल जाता है डी डी आर फोर छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज़ का। इसमें आपको दो सौ छप्पन G B S S D मिल जाता है, N V M B M dot two. साथ ही इसमें आपको one T B hard disk मिल जाता है चौवन सौ आर पी एम में। सो यहाँ पे MS Office मिल जाता है होम एंड स्टूडेंट दो हज़ार उन्नीस, Windows 11 के साथ ये अपडेटेबल है, प्ले 11 के साथ इसका है। मैन्युफैक्चरिंग जो है नवंबर दो हज़ार इक्कीस का मॉडल है, ये मैन्युफैक्चरिंग है। Windows 11 मिल जाता है इसमें और MS Office दो हज़ार उन्नीस मिल जाता है होम एंड स्टूडेंट, जो कि एक साल के लिए होता है और विंडोज़ आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाता है। सो गाइस चलिए इसको और अनबॉक्स करते हैं और आप इसका इसका जो है आपको डब्बा दिखाते हैं, डब्बे के अंदर क्या है और ये कैसा लुक है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं डब्बे के अंदर मिल जाता है इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशंस, यानी कि यूज़र मैनुअल मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे एक सिक्सटी फाइव वाट का चार्जर मिल जाता है जो कि स्मॉल फिन में आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मॉल फिन के साथ है। साथ ही इसमें एक मिल जाता है आपको पावर केबल और एक मिल जाता है आपको इसके साथ लैपटॉप। सो Hp का इसमें आपको जो है पावर केबल मिल जाता है, साथ ही यहाँ पे सेटअप के लिए यूज़र मैनुअल मिल जाता है। सो गाइज़ यहाँ पे आप लुक देख सकते हैं, Silver कलर का इसका लुक है, फाइबर बॉडी में है, यानी कि ये प्लास्टिक बॉडी में है, फाइबर बॉडी में है। Silver कलर इसमें आपको कलर देखने को मिलता है, कलर जो है इसमें आपको Silver कलर मिल जाता है। पंद्रह पॉइंट छः स्क्रीन साइज़ है जो कि full H D I P S panel के साथ है और जिसका ढाई सौ नीट्स है। सो अगर वेट की बात करें तो one point six seven K G के अप्रॉक्स इसमें आपको वेट मिलता है। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी भी इसमें बढ़िया आपको मिल जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा लुक जो है कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। सो यहाँ पे आपको मिल जाएगा Ryzen 3 का बत्तीस पचास यू प्रोसेसर, यानी कि थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर इसमें आपको मिल जाता है राइजन का। साथ ही यहाँ पे आपको मिल जाता है रेडियन का ग्राफिक्स दो जी बी इंटीग्रेटेड मिल जाता है रेडियन वेगा एट। यहाँ पे आपको मिल जाएगा होम एंड स्टूडेंट का माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। अगर टच पैड की बात करें तो डुअल गेस्चर टच पैड इसमें आपको देखने को मिल जाता है और यह भी आपको जो है यहाँ पे आ, मिल जाता है आपको टोल फ्री नंबर यानी कि व्हाट्सअप सपोर्ट। सो अगर कीबोर्ड की बात करें तो इसमें आपको चॉकलेट कीबोर्ड मिल जाता है, वाटरप्रूफ चॉकलेट कीबोर्ड मिल जाता है। बैकलाइट और फिंगरप्रिंट का ऑप्शन इसमें नहीं मिलता। सो यहाँ पे आपको पावर ऑन ऑफ मिल जाता है, साथ ही यहाँ पे दो स्पीकर मिल जाता है, फ्रंट स्पीकर मिल जाता है जो कि दो स्पीकर इसमें आपको मिलता है। सो यहाँ पे आप हिंज का देख सकते हैं, हिंज का कुछ इस टाइप से लुक है। थर्ड पार्ट नैरो बेजल इसमें आपको डिस्प्ले मिलता है, यानी कि नीचे साइड से आपको बेजल्स देखने को मिलेंगे, लेकिन साइड में अपर साइड में आपको नैरो बेजल डिस्प्ले इसमें आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको नैरो बेजल डिस्प्ले मिल जाता है। अगर ऊपर की बात करें तो यहाँ पे जो है आपका ऊपर साइड में भी थोड़े से बेजल्स देखने को मिलता है। फुल एच डी डिस्प्ले है, एंटी ग्लियर है और I P S panel है। ढाई सौ नीट्स इसमें आपको मिलता है। सो यहाँ पे आपका कैमरा देख सकते हैं, सेवन ट्वेंटी का एच डी कैमरा मिल जाता है इसमें आपका सेवन ट्वेंटी का, साथ ही डुअल माइक के साथ। सो यहाँ से आप देख लेते हैं पोर्ट्स वगैरह। यहाँ पे आपको लाइन केबल देखने को मिल जाता है, साथ ही बगल में एच डी एम आई और सी टैप मिल जाता है। यहाँ पे आपको थ्री पॉइंट जीरो का ऑक्स केबल मिल जाता है, यानी ऑडियो केबल मिल जाता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से लुक है, नोटबुक सीरीज़ का है। यहाँ पे आपको चार्जिंग मिल जाता है, एस डी कार्ड मिल जाता है और दो यू एस बी मिल जाता है, थ्री पॉइंट वन और एक टू पॉइंट वन। सो यहाँ पे आपका Windows 11 का लोगो देख सकते हैं, Windows 11 का लोगो यहाँ पे मिल जाता है, साथ ही यहाँ पे फ़ैन मिल जाता है और यहाँ पे आपको मॉडल मिल जाता है fifteen S G R double zero बारह ए यू इसका आपका मॉडल है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दो मिल जाता है, रबर ग्रिपिंग मिल जाता है, यानी कि आपको लैपटॉप को ग्रिपिंग के लिए। सो ओवरऑल अगर आपका बजट फोर्टी प्लस है, यानी फोर्टी फाइव और फोर्टी के बीच का है, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। ये आपके लिए बढ़िया ऑप्शन होगा। I three के कंपैरिजन का ये लैपटॉप है, आप इसे परचेज कर सकते हैं, ये आपके लिए बेस्ट हो जाएगा। स्टोरेज इसमें आपको इनफ मिल जाता है। रैम अपग्रेडेबल है, अगर आप रैम अपग्रेड करना चाहते हैं तो थर्टी टू जी बी तक रैम इसमें आप अपग्रेड कर सकते हैं, यानी कि रैम आप अपग्रेड करके थर्टी टू जी बी तक छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज़ का रैम लगता है, आप उसे यूज कर सकते हैं। सो यहाँ पे आपको दिखा देते हैं बत्तीस पचासी you processor, साथ में रेडियॉन का ग्राफिक्स। जो प्रोसेसर का स्पीड है करंटली वो छब्बीस सौ मेगा हर्ट्ज़ का इसमें प्रोसेसर का स्पीड दिखाता है। आठ जी बी रैम इसमें आपको मिलता है, बत्तीस सौ छब्बीस सौ छियासठ मेगा हर्ट्ज़ का इसमें आपको आठ G B RAM D D R four RAM मिल जाता है। सो चलिए अब स्टोरेज देखते हैं। सो यहाँ पे पहले मेमोरी में आ जाते हैं। यहाँ पे आप मेमोरी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मेमोरी दिख जाता है। जो इसका आपका जो है मैं यहाँ पे स्पीड देख सकते हैं, अभी चौबीस सौ मेगाहर्ट्ज़ में यहाँ पे आपका रन कर रहा है। साथ ही यहाँ पे स्टोरेज देख लेते हैं, यहाँ पे आपको स्टोरेज मिल जाता है नौ सौ इकतीस जी बी एम बी जो है अभी आपको मिल जाता है यूज़ के लिए। साथ ही यहाँ पे आपको तीन, दो सौ छप्पन G B S S D यहाँ पे आपको मिलता है यूज़ करने के लिए। सो यहाँ पे आप सारा चीज़ देख सकते हैं, इन्फॉर्मेशंस। सो चलिए बूटिंग ओपन करके वहाँ पे भी आपको दिखाते हैं, सॉरी बायोस में देख लेते हैं इसका। सो गाइस ओवरऑल ये लैपटॉप तो मुझे बहुत अच्छा लगा है, लेकिन अगर आपको भी बजट है, अगर आपका बजट है अप्रॉक्स फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर या फिफ्टी, फोर्टी फाइव का, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह ये आसानी से आपको मिल जाता है, अवेलेबल है, आप इसे परचेज कर सकते हैं। चाहे आप ऑनलाइन मंगा लें या अगर आप चाहें ऑफलाइन तो ऑफलाइन भी, भी इसे आप परचेज कर सकते हैं। अच्छा लैपटॉप है, बढ़िया प्रोसेसर इसमें मिल जाता है, राइजन का थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर इसमें मिल जाता है, स्टोरेज इनफ मिल जाता है, ग्राफिक्स मिल जाता है। अगर आपको टेंथ का ट्वेल्थ का स्टूडेंट है तो आपके लिए भी ये बेस्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें आप हल्का फुल्का एडिटिंग कर सकते हैं, कोडिंग कर सकते हैं। सो ओवरऑल ये बढ़िया लैपटॉप है, परफॉर्मेंस भी इसमें बढ़िया मिलता है, रैम अपग्रेडेबल है, रैम आप अपग्रेड कर सकते हैं, एन वी एम बी का एस एस डी मिल जाता है, जिससे आपका सिस्टम और भी फास्ट बढ़िया परफॉर्मेंस दे देता है। सो गाइस उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा हो। प्लीज़ अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। सो देख लीजिए कुछ इस टाइप से आपको लुक देखने को मिलता है, पीछे साइड से कुछ इस टाइप का लुक है। Hp का बीच में लोगो है Silver कलर का, जो कि और भी खूबसूरत लगता है और दूर से ही चमकदार लगता है। डिस्प्ले भी इसमें अच्छा डिस्प्ले मिलता है आपको, एंटी ग्लेयर मिल जाता है, जिससे आपको आँख पे बहुत कम इफेक्ट पड़ता है, आप इसे लंबा चला सकते हैं। So thank you so much. अगर वीडियो में और भी आपको कोई डिटेल्स चाहिए, अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं इसके बारे में, तो नीचे में कमेंट करिए, कमेंट बॉक्स में हम आपको रिप्लाई करेंगे। So thank you so much.